इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pax Shampoo एक एंटीफंगल दवा है जिसका इस्तेमाल त्वचा के फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह संक्रमण का कारण बनने वाले कवक को मारकर काम करता है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है। Pax Shampoo का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा और अवधि तक करना चाहिए। इसका अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए। आवश्यकता से अधिक उपयोग न करें, यह आपकी स्थिति को तेज़ी से साफ नहीं करेगा और केवल दुष्प्रभाव बढ़ा सकता है। अपने चिकित्सक द्वारा आपको बताए गए समय से अधिक समय तक इसका उपयोग न करें और यदि दो से चार सप्ताह के उपचार के बाद आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो उसे बताएं। ध्यान रखें कि इसे स्कैल्प पर पाँच मिनट से ज़्यादा न रहने दें। इस दवा का उपयोग करने के सबसे आम Side effects में सूखापन, बालों का मलिनकिरण और असामान्य बाल बनावट शामिल हैं। ये आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर एलर्जी की प्रतिक्रिया हो सकती है तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके संकेतों में दाने, होंठ, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या, चक्कर आना या बेहोशी और मतली शामिल हैं। ऐसा होने पर आपातकालीन सहायता प्राप्त करें। अपनी आंखों के सीधे संपर्क से बचें। सीधे संपर्क के मामले में अपनी आंखों को पानी से धोएं और तत्काल चिकित्सा सहायता लें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य क्रीम का उपयोग किया है जिसमें स्टेरॉइड होता है या किसी अन्य एंटीफंगल दवा से एलर्जी की प्रतिक्रिया होती है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब इसकी स्पष्ट रूप से आवश्यकता हो। अपने डॉक्टर से पूछें कि क्या यह सुरक्षित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।